तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो। इसमें बेसिकली क्या कहते हैं कि आ, एक पार्टिकल है सर्कुलर पाथ में मूव कर रहा है, एक टेस्ट पार्टिकल है, it move in a circular orbit, gravitational field, mass density variable है, मतलब मास डेंसिटी वेरिएबल है, जैसे जैसे आप दूर जाओगे वैसे वैसे डेंसिटी कम होती जाएगी, बट वेरिएबल डेंसिटी है। तो चलो मान लेते हैं ये एक पार्टिकल यहाँ पर है और ये, ये पार्टिकल है, इसका मास स्मॉल एम है और ये जो रीजन है, दिस रीजन, इस रीजन में वेरिएबल डेंसिटी है, मतलब वेरिएबल मास है यहाँ पर, और ये जो है यहाँ से ये जीरो है और ये कैपिटल आर है, यहाँ से लेके जीरो टू कैपिटल आर है। तो इस, इस रीजन में कुल कितना मास आया होगा, what is the mass in this region, we don't know about it. This mass consider the capital M, ठीक है, कैपिटल एम क्या है, मास है, वो जो इस रीजन में आया है। समझ में आया सबको? तो इस पूरे मास को, ये जो पूरा मास है रेड वाला, इसको मैं इस पॉइंट सेंटर पे कैपिटल एम मान सकता हूँ ना भाई, ठीक है, ये वेरिएबल मास है स्फीयर के फॉर्म में, तो इस पूरे मास को मैं सेंटर पे मान सकता हूँ। तो जब सेंटर पे मान सकता हूँ तो ये ऐसे बिहेव करेगा कि जैसे एक छोटा सा पार्टिकल जो है, एक छोटा सा पार्टिकल, ये एक छोटा सा पार्टिकल जो है, ये पूरा मास छोटा यहाँ पर कैपिटल एम है और ये स्मॉल एम जो कि रिवॉल्व कर रहा है टेस्ट मास आर रेडियस के सेंटर पे, तो ये ऐसे रिवॉल्व कर रहा है। तो अब ये जो कैपिटल एम है एक अननोन मास है। तो सिंपल सा लॉजिक क्या है, टाइम पीरियड हमें निकालना है, तो टाइम पीरियड का इक्वेशन क्या है भाई, तो सिंपल सी बात है, टाइम पीरियड निकालने के लिए इस पे लगने वाला जो सेंट्रीपिटल फोर्स है, जो सेंटर की तरफ जा रहा है सेंट्रीपिटल फोर्स, वही जो मतलब जो ग्रेविटेशन लग रहा है इन दोनों के बीच अट्रैक्शन, वही सेंट्रीपिटल प्रोवाइड करेगा, ये लॉजिक है इसका। लेकिन यहाँ जो कैपिटल एम है वो एक अननोन मास है, अननोन मास है, this is the unknown mass, this is the problem. तो यहाँ पर तुम देखोगे तो ये बेसिकली अगर देखा जाए तो इसमें ग्रेविटेशनल सेंट्रीपिटल फोर्स की value M, M R, M R omega square is equal to G capital M unknown mass small mass particle और आर का स्क्वायर। तो यहाँ से स्मॉल एम ने स्मॉल एम को ख़त्म कर दिया, तो R capital M is equal to four pi square T square की value that is capital G M is equal to R का स्क्वायर। तो यहाँ से अगर मुझे टाइम पीरियड, आ, इस इक्वेशन में अगर मुझे टाइम पीरियड की जो वैल्यू है वो बेसिकली तुम देखो four pi square और यहाँ आर की पावर क्यू यहाँ से देखोगे तो डिवाइडेड बाई जी एम और ये आ जाएगा टी का स्क्वायर। लेकिन दिक्कत क्या है भाई, प्रॉब्लम तो यही है, दिक्कत क्या है कि ये जो मास है वो अननोन है, जो मास है वो एक अननोन है। तो ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट। अब इस अननोन मास को मैं कैलकुलेट करूंगा। बेसिकली अब मैं टोटल मास कैलकुलेट करने जा रहा हूं। तो टोटल मास कैलकुलेशन के लिए मैं यहाँ से स्मॉल आर डिस्टेंस पे, यहाँ से स्मॉल आर की वैल्यू ज़ीरो है और ये जो है पूरा इसमें स्मॉल आर की वैल्यू कैपिटल आर है और यहाँ पर पार्टिकल चक्कर लगा रहा है स्मॉल एम वाला। तो यहाँ से स्मॉल आर डिस्टेंस पे जाके कुछ डी आर थिकनेस का एक डिफरेंशियल एलिमेंट लेंगे और ये डिफरेंशियल एलिमेंट बहुत ये थिन सेल होगा, ये थिन सेल होगा डिफरेंशियल एलिमेंट, और इसकी जो थिकनेस है, ये वाली जो थिकनेस है वो बेसिकली डी आर है। तो थिकनेस इसकी डी आर है, तो अगर इसका थिकनेस डी आर है तो अब तुम देखोगे कि इसके पास जो स्मॉल एम है mass is equal to volume multiplied by density, तो वॉल्यूम मल्टीप्लाइड बाई डेंसिटी के इक्वल है। तो इसका मास वॉल्यूम इसका आ जाएगा four pi small R square, इसकी थिकनेस डी आर और इसकी डेंसिटी जो है वो के ओवर आर का स्क्वायर। तो यहाँ से आर स्क्वायर कैंसिल हो गया, तो फाइनली जो यहाँ तुम्हें दिखेगा तो डी एम की जो वैल्यू आ जाएगी, डी एम की वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी फोर पाई के डी आर। अब प्रॉपर लिमिट लगा के इंटीग्रेट कर दो, तो अगर प्रॉपर लिमिट लगा के यहाँ से इंटीग्रेट करोगे तो ये वाला जो आर की वैल्यू जीरो होगी, ठीक है, तो मास जीरो होगा, तो आर की वैल्यू कैपिटल आर होगी, तो मास कैपिटल एम होगा जो कि हमें चाहिए, तो इस कैपिटल एम की वैल्यू आ जाएगी फोर पाई के और ये इंटीग्रेट हो जाएगा ये जीरो टू कैपिटल आर, तो मास स्मॉल कैपिटल एम की वैल्यू फोर पाई के और capital R, this is nothing but it is the capital M. तो जब हमें कैपिटल एम पता चल गया तो इसको यहाँ पे रख दो, तो इसको यहाँ पे रखोगे तो फाइनली जो है वो फोर पाई स्क्वायर आर की पावर क्यू और यहाँ से कैपिटल जी कैपिटल एम की फोर पाई और के आर यहाँ बचेगा और दैट इज टी स्क्वायर। तो यहाँ से देखना कोई भी छूटे ना भाई, तो ये यहाँ से आर का स्क्वायर। तो फाइनली जब इसको सॉल्व करेंगे तो हमें क्या चाहिए बोलो, ऑप्शन में टी अपन आर का वैल्यू चाहिए। तो यहाँ से टी अपन आर की जो वैल्यू आ जाएगी वो टी अपन आर की वैल्यू आ जाएगी, तो टी आर फोर पाई का square divided by four pi के और जी। तो यहाँ से फोर पाई तुम देखोगे तो फोर ने फोर को एक पाई ने एक पाई को यहाँ ख़त्म कर दिया, तो फाइनली यहाँ पाई अपान, अब पाई अपान के कैपिटल जी अंडर रूट बचेगा, जो कि पूरा का पूरा एक कांस्टेंट है। तो टी अपान आर की पूरी की पूरी की वैल्यू एक कांस्टेंट वैल्यू एग्जिस्ट कर रही है। मतलब इस हिसाब से देखो हमारा कौन सा ऑप्शन सही होता है, तो टी अपान आर की जो वैल्यू है वो ए ऑप्शन हमारा सही हो जाता है प्यारे बच्चों। Thanks for watching this video.